तो कैसे हैं आप सब लोग, उम्मीद करता हूं बेहतर होंगे। दोस्तों इस क्वेश्चन में हमको गिवन है five resistors are connected in a circuit as shown in figure. Then हमने फाइंड करना है ammeter reading when circuit is closed. कहने का मतलब अगर इस की को हम ऑन कर दें तो इस एमीटर में कितना करंट जाएगा बेसिकली वो हमने फाइंड करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम टोटल रेजिस्टेंस फाइंड कर लेंगे, उसके बाद हम ओम्स लॉ की हेल्प से क्या करेंगे, इस एमीटर में कितना करंट जा रहा है वो निकाल लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले देखो एक बात ध्यान देने वाली है, ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है, यहाँ से जो करंट निकल रहा है वो आई निकल रहा है, है ना। ये यहाँ से इस वाले जंक्शन पे जाएगा तो डिवाइड हो रहा है, देखो ऊपर की तरफ एक करंट निकल गया I one और सपोज करो नीचे की तरफ एक करंट चले गया आई टू। अब ये जो करंट जा रहा है यही हमारा करंट क्या होगा, इसमें भी सेम करंट डिस्ट्रीब्यूट होगा I one, और इधर से आई टू आ रहा है और इधर से I one आ रहा है। जब इस वाले जंक्शन पे पहुंचेंगे तो दोनों मिलके क्या बना लेंगे आई, और वापस से क्या होगा ये हमारे बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल में यहाँ से I current enter हो जाएगा। तो I hope दोस्त आपको नेटवर्क डायग्राम पता चल गया होगा कैसे हमने इसको सिंप्लीफाई करना है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे जो आर वन और are to लगे हुए हैं इसमें हमारी सेम करंट जा रही है, तो ये दोनों क्या होंगे हमारे सीरीज में कनेक्ट होंगे। तो सबसे पहले आर वन और are to का रिजल्टेंट निकाल लेंगे। सपोज करो आर वन और are to का जो रिजल्टेंट है वो हमारा आ गया आर, है ना। तो दोनों सीरीज में लगे हुए हैं तो क्या आएगा, दोनों को ऐड करके मिल जाएगा यहाँ पे थ्री प्लस थ्री, ये हमारा आ जाएगा यहाँ से सिक्स ओम। इन दोनों का जो रिजल्टेंट है वो हमारा आ गया सिक्स ओम। अब ये दोनों मिलके ना एक बना लेंगे। आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि ये थ्री और ये थ्री मिलके हमारा कुछ ऐसे बना लेंगे, एक हमारा यहाँ से लग जाएगा, ये ये हो गया, और एक इधर हो गया, ये कुछ ऐसा बन जाएगा। इन दोनों को सॉल्व करके हमारा एक बन रहा है ये सिक्स का, है ना, और ये जो थ्री का लगा है ना वो ये हो गया हमारा थ्री का। बाकी जो इधर लगे हुए हैं साइड में वो एज it is रहेंगे, उससे कोई लेना देना नहीं है अभी, हमने जस्ट यहाँ पे हमने समझना है इसको थोड़ा सा। अब ये दोनों हमारे कैसे हो जाएंगे पैरेलल में, इसको सॉल्व करके हमारा एक बन गया और एक ही हो गया, ये दोनों हो जाएंगे पैरेलल में। तो इसका हम पैरेलल सॉल्व करेंगे तो सपोज करो दोनों का जो रिजल्टेंट है वो आ गया आर डैश, किसका हम निकाल रहे हैं, ये जो ये जो सिक्स और ये थ्री ओम लगा हुआ है इसका। तो दो जो पैरेलल में लगे होते हैं तो क्या करते हैं, उसका नेट कैसे निकलता है, दोनों का प्रोडक्ट अपॉन दोनों का सम करके, है ना। आप one upon six plus one upon three करके भी निकाल सकते हो, वहाँ से भी सेम आपको ऐसे ही मिलेगा। ऐसे करोगे तो थोड़ा टाइम आपका बच जाएगा। यहाँ से आ रहा है एटीन और ये मिल रहा है नाइन, तो इसमें आपको मिल जाएगा टू ओम, करेक्ट है, है ना। तो अभी एक काम और करना है यार, अभी तक वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक बार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तो बनता ही है।
तो अभी इन दोनों का हमने एक रिजल्टेंट निकाल लिया टू ओम का। कहने का मतलब है ये जो हमारा स्टार था ऊपर, इसका जो ये पीक पॉइंट था, इस तीनों को सॉल्व करके हमारा एक मिल रहा है टू ओम का, है ना। अब ये और यहाँ से एक बना है और एक ही, ये तीनों हमारे कैसे हो जाएंगे सीरीज में। तो इनका जो सीरीज होगा वो टोटल करके निकलेगा, क्योंकि ये तीनों सीरीज में लगे तो इसका टोटल आ जाएगा डायरेक्ट हमारा यहाँ से जीरो पॉइंट फाइव, है ना, प्लस इन तीनों को सॉल्व करके हमारा एक बन गया था टू ओम का ये, तो इसको सीधे टू लिख देते हैं, प्लस एक इधर लगा हुआ है जीरो पॉइंट फाइव का, तो इन सबको ऐड करेंगे तो यहाँ से हमारा टोटल निकल जाएगा, ये हमको मिल रहा है थ्री ओम, है ना, समझ रहे हो। तो टोटल रेजिस्टेंस यहाँ से हमको मिल गया थ्री ओम। I hope आपको टोटल रेजिस्टेंस समझ में आ गया होगा कैसे कैलकुलेट करना है। उसके बाद देखो इसमें जो वोल्टेज है वो हमको दे रखी है थ्री वोल्ट, और इस एमीटर में कितना करंट जा रहा है बेसिकली वो हमने निकालना है। तो इसमें हम अप्लाई कर देंगे बाई ओम्स लॉ, है ना। ओम ओम चाचा की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ओमफू चाचा की बात नहीं कर रहे हैं। तो ओम्स लॉ क्या होता है हमारा, V equals to I R, इसको बेसिकली हम अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे करंट हमने निकालनी थी, ये I equal to हो जाएगा V upon में आर, वोल्टेज हमारा दे रखा है थ्री वोल्ट और टोटल रेजिस्टेंस है हमारा थ्री, तो यहाँ से जो करंट है ना वो मिल जाएगा आपको वन एम्पियर। तो यहाँ से टोटल रेजिस्टेंस हमारा आ रहा था थ्री ओम और टोटल करंट जो एमीटर में जाएगा वो जाएगा वन एम्पियर का। तो I hope दोस्त आपको क्वेश्चन पकड़ में आ गया होगा। तो मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट क्वेश्चन में।